Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे कढ़ी पकोड़ा। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को मैं ट्रेडिशनल ऑथेंटिक तरीके से बनाऊंगी। सबसे पहले हमें दो कप गाढ़ा वाला दही लेना है। इस तरह से कढ़ी पकौड़ा बनाने के लिए हमें एक मसाला तैयार करेंगे। मैंने यहाँ पर एक टेबलस्पून गीला नारियल, चार हरी मिर्च, एक चम्मच ज़ीरा, दस से पंद्रह लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा, हाफ मुट्ठी फ्रेश धनिया। फ्रेंड्स, इस दही के बैटर में हमें हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक और तीन टेबलस्पून बेसन का आटा ऐड करके हमें इसको चने का आटा ऐड करने के बाद अच्छी तरह से थोड़ा सा मिक्स करेंगे। इसको हम मिक्स करके साइड में रखेंगे। अब हमें इस मसाले को दरदरा मिक्सी के जार में ऐड करके पीस के लेंगे। फ्रेंड्स, इस मसाले को हमें ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा ही रखेंगे। इस मसाले को हमें मिक्सी के जार में ऐड करके इसमें हमें पाव चम्मच नमक और हाफ चम्मच ज़ीरा ऐड करके इस तरह से हमें दरदरा ही पीस के लेंगे। इस मसाले को हमें इसमें ऐड करके दही के बैटर में, फ्रेंड्स, दही को हमें थोड़ा सा खट्टा वाला इस्तेमाल करना है। फ्रेंड्स, दही के हिसाब से हमें इसमें और दो गिलास पानी ऐड करेंगे। इसको अच्छी तरह से मिक्स करके हमें पंद्रह से बीस मिनट के लिए साइड में रखेंगे। फ्रेंड्स, तब तक हम साइड बाय साइड पकोड़ा बनाने के लिए पकोड़े का मिक्सचर तैयार करके लेंगे। मैंने यहाँ पर पाँच मीडियम साइज़ के प्याज को इस तरह से कट करके ली हूँ और एक मुट्ठी फ्रेश कट किया हुआ धनिया पत्ता, चार हरी मिर्च, सभी चीज़ों को हमें एक बॉल में निकाल के लेंगे। फ्रेंड्स, अब हमें इसमें चार से पाँच टेबलस्पून चने का आटा ऐड करना है। मैंने यहाँ पर एक चम्मच धनिया पाउडर, हाफ चम्मच ज़ीरा पाउडर और हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, पाव चम्मच अजवाइन। फ्रेंड्स, और टेस्ट के हिसाब से नमक, मैंने यहाँ पर हाफ चम्मच से थोड़ा ज़्यादा नमक ऐड की हूँ। सबसे पहले हमें इस मिक्सचर को प्याज के साथ सभी मसालों को मिक्स करके लेना है। दो पिंच मैं यहाँ पर बेकिंग सोडा ऐड कर रही हूँ। चने का आटा ऐड करने से पहले हमें इसको अच्छी तरह से मसालों के साथ प्याज को मिक्स करके लेंगे इस तरह से। फ्रेंड्स, मिक्स करते हुए हमें प्याज को थोड़ा सा क्रश करके सेपरेट करना है।
अब हमें चार से पाँच टेबलस्पून बेसन का आटा ऐड करके इसमें हमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इस तरह से हमें मिक्स करके लेंगे। फ्रेंड्स, हमें पानी को ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करना है, सिर्फ एक से दो टेबलस्पून पानी ऐड करके इस तरह से हमें गाढ़ा सा मिक्सचर तैयार करके इसको हम पंद्रह मिनट के लिए रखेंगे सेट होने के लिए। फ्रेंड्स, अब हम दही के बैटर को एक कढ़ाई में निकाल के लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरह से हमें एक कढ़ाई में निकाल कर इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर अच्छी तरह से उबाल आने तक पकाना है। हमें गैस के फ्लेम को लो ही रखेंगे। फ्रेंड्स, देखिए कढ़ी का बैटर हमारे अच्छी तरह से सेट हो गया है। हमें चम्मच चलाते ही रहना है, हमें रुकना नहीं है। फ्रेंड्स, हमें गैस के फ्लेम को लो ही रखना है। कढ़ी बनाने के साथ साथ हम पकोड़ा भी बनाएंगे। फ्रेंड्स, मैंने कढ़ाई में ऑलरेडी ऑयल गर्म होने के लिए रख दी हूँ। चम्मच को हमें इस तरह से चलाते ही रहना है, हमें ज़्यादा देर रुकना नहीं है। फ्रेंड्स, ऑयल हमारा अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। पकोड़े का मिक्सचर देखिए हमारे अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब हम पकोड़े के मिक्सचर को ऑयल में इस तरह से ऐड करेंगे। पकोड़ों को हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करके लेंगे। कढ़ी में हमारे उबाल आना शुरू हो गया है और साथ ही साथ देखिए कढ़ी में हमारे कितना गाढ़ापन आ गया है। फ्रेंड्स, अब हमें इस पॉइंट पर नमक को चेक के थोड़ा सा टेस्ट के हिसाब से ऐड करेंगे। कढ़ी को हमें अच्छी तरह से 10 से 15 मिनट तक इस तरह से लो फ्लेम पर पका के लेंगे। पकोड़े हमारे साथ ही साथ अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। अब मैं इसको एक झारे की मदद से नितार कर निकाल के लूँगी एक प्लेट में। फ्रेंड्स, इसी तरह से हमें बाकी वाले पकोड़े फ्राई करके लेंगे। अगर आपको दाल सब्ज़ी खाकर बोर हो गया है तो इस तरह से कढ़ी पकोड़ा की रेसिपी को आप ज़रूर से बनाएं। फ्रेंड्स, साथ ही साथ हमें कढ़ी को हिलाते रहना है, हमें ज़्यादा देर तक रुकना नहीं है। कढ़ी हमारी अच्छी तरह से पक गई है। अब हमें इसको निकाल के साइड में रखेंगे। पकोड़े भी हमारे अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। अब हमें इस कढ़ी को एक तड़का लगाएंगे। मैंने यहाँ पर एक टेबलस्पून ऑयल गर्म होने के बाद हाफ चम्मच ज़ीरा, हाफ चम्मच राई और कड़ी पत्त के पत्ते, आठ से दस लहसुन की कलियाँ और चार सूखी वाली लाल मिर्च और पाव चम्मच मेथी दाना। इसको हमें अच्छी तरह से फ्राई करके लेंगे। फ्रेंड्स, आप चाहे तो इस तड़के में थोड़ा सा हींग ऐड कर सकते हैं।
अब हमें पकौड़ों को कड़ी में ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, पकौड़े ऐड करने के बाद इस तरह से हमें तड़के को ऐड करना है। हमें थोड़ा सा कड़ी का बैटर ऐड करके इस तरह से भगोने में सभी तड़के को निकाल के लेंगे। फ्रेंड्स, देखिए हमारी गर्मा गर्म कड़ी पकौड़ा बनके तैयार हो गई है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब करें और साथ ही नोटिफिकेशन वाला बेल आइकन क्लिक करना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर पुराने हैं तो फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर करें। फिर मिलते हैं एक और नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching. Enjoy.